jammu-kashmir में विधानसभा चुनावों को लेकर सरगर्मियाँ तेज होने लगी हैं। वहीं दूसरी तरफ़ जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आ रहे हैं वैसे वैसे अनुच्छेद 370 और jammu-kashmir राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में बांटने के फैसले का विरोध भी बढ़ता जा रहा है। इस मामले को लेकर आज कोर्ट में सुनवाई हुई, जहाँ अदालत ने केंद्र सरकार पर सवाल दाग दिए। jammu-kashmir को राज्य का दर्जा कब दिया जाएगा? घाटी में कब बजेगा चुनावी बिगुल? ये सवाल लंबे वक्त से उठाकर विपक्षी दल लगातार केंद्र सरकार को घेर रहे हैं। वहीं अब Supreme Court ने भी मोदी सरकार पर यही सवाल दागा है। दरअसल Supreme Court की पाँच न्यायाधीशों की संविधान पीठ अनुच्छेद 370 को निरस्त करने और jammu-kashmir राज्य को दो केंद्र शासित प्रदेशों में विभाजित करने को चुनौती देने वाली याचिकाओं पर सुनवाई कर रही है। इस दौरान Supreme Court ने केंद्र से जवाब मांगा कि jammu-kashmir को राज्य का दर्जा कब दिया जाएगा और चुनाव कब होंगे। केंद्र ने जवाब में कहा कि jammu-kashmir का केंद्र शासित प्रदेश का दर्जा स्थायी नहीं है। jammu-kashmir और लद्दाख के केंद्र शासित प्रदेश के दर्जे के भविष्य पर 31 अगस्त को सरकार विस्तृत बयान देगी। सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता का कहना है कि जब हालात सामान्य हो जाएँगे तो jammu-kashmir को फिर से राज्य बना दिया जाएगा। सुनवाई के दौरान केंद्र सरकार का पक्ष रख रहे सॉलिसिटर जनरल तुषार मेहता ने अदालत को बताया कि भविष्य में jammu-kashmir को एक राज्य का दर्जा दिया जाएगा, जबकि लद्दाख अभी केंद्र शासित प्रदेश बना रहेगा। उन्होंने ये भी कहा कि 31 अगस्त को उच्चतम स्तर पर बैठक के बाद ठोस कदम सामने आ सकता है। मेहता की दलीलों पर गौर करते हुए पीठ ने पूछा, jammu-kashmir में चुनाव कब होंगे? क्या कोई रोड मैप है? आपको हमें वो दिखाना होगा। आपको ये बताने के लिए हमारे सामने बयान देना होगा। आप एक राज्य को केंद्र शासित प्रदेश में कैसे बदलेंगे और ये कब तक हो पाएगा, क्योंकि वहाँ लोकतंत्र की बहाली महत्वपूर्ण है। अब कोर्ट ने तो केंद्र सरकार पर सीधा सवाल दाग दिया, जिसके बाद देखना होगा कि मोदी सरकार क्या जवाब देती है। db live ki report.